ये हैं हिमाचल प्रदेश का दशाल गाउं इस गाउं के बीचों बीच है सनी देवल का महल जैसा फार्म हाउस सनी देवल ने 20 साल के लीज पर मनाली की दस्दीक नगर के दशाल विलिज में बड़ा सा घर लिया है कहा गाता है कि जब वो अपने बेटे करण की पहली फिल्म पलपल दिल के पास की शूटने के लिए आये थे तो उन्हें दशाल गाउं से प्यार हो गया था और साल 2017 में उन्होंने इस विशाल बंगले को अपना बना लिया पिछले छे सालों से सनी देओल इस गाउं की निवासी बने हुए है बतादे मुंबई के भाग दोड़ भरे जिंदगी से दूर अकसर सनी देओल यहां शान्ती के कुछ पल बिताने के लिए आ जाते है वहीं बेटी की शादी के बाद दुल्हा दुल्हन को लेकर वो अपने फार्म हाउस पर आए है बेटे की शादी मुंबई में निप्टाने के बाद सनी देओल वरवधू के साथ सीधे हिमाचला गए और दशाल गाओं के वासियों को उन्होंने शादी की दावत दी है दावत से रिमिनी की तस्वीर सोचल मेडिया पर वाइरल हो रही है पिक्चर में सनी और करन हिमाचली टोपी में गाओं वालों के बीच दिख रहे हैं मतादे सानी देवल इस गाओं के लोगों से बहुत घुल मिल गए हैं और यहां आकर स्टार की तरह नहीं बलकि गाओं वासी बन कर रहते हैं इसी बीच उनके बेटे और बहु करन और दृशा ने दशाल गाओं के मश्हूर मंदिर में भी जाकर आशिरवाद दिया है दूला दृवन फिलास्ता नि देवल के इस बंगले में ठेहरे हुए है और हमाचल के हसीन वादियों में हनीमून बना रहे हैं करन देवल और दृशा ने इस बंगले की कई तस्वीरे शेयर की है शेयर की गई पहली पिक्चर में बादल, पहाड और हर्याली है वहीं करन ने अपने फार्म हाउस पर रहने वाले डॉक्स की तस्वीर भी शेयर की है और वो उनके साथ खेलते हुए दिख रहे हैं करन ने एक वीडियो भी शेयर किया है जिसमें वो अपने फार्म पर फुटबॉल खेलते दिखाई दे रहे हैं रिशा ने अपने ससराल के दशाल गाउं वाले बंगले की एक खूपसुरत पिक्चर शेयर की है जिसमें काफी सुन्दर नजारा दिखाई दे रहा है वहीं उन्होंने बंगले के अंदर का फायर प्लेस भी शेयर किया है देखा जाए तो सनी देवल का ये बंगला बहुत मैंटेंड है उनके फार्म हाउस पर ग्रे कलर का तीन मंजिला घर है इसके लावा उन्होंने एक और घर बना रखा है इसके चछट हरे रंकी है और वो पूरी तरह यूरोपियन स्टाइल में बना है उनके घर के आसपास उन्होंने सेव का बगीचा लगा रखा है साथ ही फार्म हाउस पर कई पालतु जानवर भी पाल रखे है वहीं इस फार्म हाउस के चारो तरफ बर्फ से लदी पहाडी चोटिया है सर्दी की दिनों में तो सनी देवल का फार्म हाउस भी बर्फ से भर जाता है एक बार उन्होंने एक ऐसा वीडियो शेयर किया था जिसमें बर्फ के बीच शोर्टलेस होकर घूम रहे थे सनी देवल अप मनाली की वादियों में इसकदर रजगए हैं कि उन्हें यहां की पहाड़ियों से नहीं बलकि यहां की संस्कृति और खानपान से भी बहत लगाव है गाउवालों के साथ वो यहां की लोकल खानपान का खूप आनंद लेते हैं बतादे सानी देवल अपने इस बंगले में एक बार मा प्रकाश कौर को भी लेकर आये थे मा के साथ उन्होंने दशाल गाओं में कई दिन बताए थे और हॉलिडे की तस्वीरों और वीडियो सोचल मेडिया पर शेयर किये थे वहीं पापा धरमेंदर भी बेटे के विशाल फार्म हाउस में आकर हॉलिडे बना चीके हैं देखा जाए तो ये फार्म हाउस देवल परिवार का फेवरेट हॉलिडे देस्टिनेशन बन चुका है विरो रिपोर्ट इटवटीफोर प्राइब बना चुका है